जिस तरीके से 9 दिसंबर की उस रोज भारत और चीन के सैनिकों के बीच वो टकराव हुआ था। हालांकि इस तरह के इलाकों में हम आपको बता दें कि भारत और चीन की पेट्रोल पार्टियां जब सेनाओं की निकलती हैं तो अलग-अलग इलाकों में परसेप्शन को लेकर उनके बीच टकराव सामान्य होता है, लेकिन यहां पर 300 चीनी सैनिक, लगभग 300 चीनी सैनिक आगे आकर भारत के पोस्ट की तरफ प्रयास कर रहे थे कि वो वहां पर उस पोस्ट को उखाड़ फेंके, लेकिन भारतीय सैनिकों ने उखाड़ फेंका उन चीनियों को और उन्हें एक ऐसा सबक सिखाया जो उन्हें हिंदुस्तान की ताकत का अंदाजा भरपूर देते हैं। ये जो इलाका है बहुत कठिन होता है। अ, बारिश के मौसम में बहुत जबरदस्त और बिना रुके बरसात यहाँ पर होती है, जिस वजह से जो उपकरण हथियार भारतीय सेना यहाँ लाती है उनके मेंटेनेंस पर भी बहुत जोर देना पड़ता है। सैनिकों को पेट्रोलिंग में बड़ी मुश्किलें उस समय आती हैं और बारिश का मौसम खत्म होते ही यहाँ पर भीषण ठंड की शुरुआत हो जाती है, जो कि इस समय है। आपको बर्फ जरूर नजर नहीं आएगी क्योंकि बर्फ पड़ती है वो जम नहीं रही है अभी इन हिस्सों में, लेकिन ठंड बहुत ज्यादा बढ़ती जा रही है। अ, पर भारत ने यहां पर अपनी जो तैनाती रखी है चीन की चालबाजियों को देखते हुए, वो हूबहू जितनी चीन की तरफ से डिप्लॉयमेंट किया जाता है, भारतीय सेना अपनी तैनाती उसी संख्या में यहां पर कर लेती है। यहां पर जो हथियार हम रखते हैं, यहां पर जो हमारा तोपखाना मुस्तैद है, वो ऐसा है जो पल भर में चीन को मुंहतोड़ जवाब देने के लिए काफी है।
असम के तेजपुर और चाबुआ में कई जगहों पर तैयारी की एक और झलक मिलने वाली है। हमारी एयरफोर्स कल से पूर्वी सेक्टर में जबरदस्त एक्सरसाइज कर रही है। इसमें हेलीकॉप्टर, फाइटर जेट और एयर डिफेंस सिस्टम सुखोई शामिल होंगे। चीन को माकूल जवाब देने की हर तैयारी पूरी है। तवांग से Shweta Singh, Aaj Tak.